हेलो फ्रेंज स्वाकत आपका मेरे यूटूब चैनल मुनिया की कहानी में फ्रेंज आज हमारी कहानी है बाग की बीबी तो चली शुरू करते हैं अपनी कहानी बहुत समय पहले एक गाउं में एक बूड़ा ब्राहमन अपने तीन बेटो और एक बेटी के साथ सुख पुरुवक रहता था उसकी बेटी सबसे छोटी और लाडली थी इसलिए उसका पालन पोशन ब्राहमन ने बहुत प्यार से किया था परन्तु इसका नतीजा यह हुआ कि लड़की बिगड़ कर बहुत जिद्दी हो गई साथ ही उसमें एक कमी और थी जब भी वह किसी अच्छे लड़के को देखती तो तुरंत अपने माता पिता के पीछे पढ़ जाती कि वे उसी के साथ उसकी साधी कर दे तब उसके माता पिता के लिए उसे समझाना बहुत मुश्किल हो जाता था इसी तरह कुछ साल गुजर गए लड़की वैस्क हो गई लेकिन साधी के लिए जिद्द करने की उसकी यादत पहले जैसी ही बनी रही लड़की के माता पिता यह भी जानते थे कि रिवाज के अनुसार अगर उन्होंने सीग रही अपनी बेटी की साधी नहीं की तो बिरादरी उनका हुका पानी बंद कर देगी इसी लिए वे अपनी बेटी के लिए वैगरता से योग गिवर की खोज करने लगी उस गाउं के पास ही एक घना जंगल था जिसमें एक खुंखार बाग रहता था उस बाग ने किसी प्रकार काला जादू सीख लिया और अब वह कोई भी रूप धारण कर सकता था उस बाग को ब्रामनों के हाथ का भोजन खाने का बहुत सोग था वह अक्सर ब्रामन का वेश रखकर मंदिरों में चला जाता था और वहाँ पर ब्रामनों के साथ ही भोजन करता था वह साधी भी किसी ब्रामन की बेटी से ही करना चाहता था ताकि वह उसके हातों से बना खाना खा सके एक दिन जब वह बाग ब्राह्मन के रूप में बैठा भोजन कर रहा था तभी उसने वहां बैठे लोगों से उस ब्राह्मन की लड़की के विशे में सुना जो अच्छे लड़कों को देख कर उनसे साधी करने की बात करने लगती थी उनकी बाते सुनकर बाग ने सोचा मैं एक सुन्दर ब्राह्मन युवक का वेश रख कर उस लड़की के पास जाऊंगा फिर तो वह लड़की मुझे देखते ही मुझे साधी करने के लिए तैयार हो जाएगी अगली सुबा बाग एक बिद्वान ब्राहमन युवक का वेश रख कर उस लड़की के गाउं की ओर चल पड़ा गाउं के पास इस्थित नदी के टट पर बैठ कर वह रमायन की चोपाईयों का पाठ करने लगा जब उस गाउं की इस्थित नदी से पानी भरने आई तो वे उसकी आवाज सुनकर आश्चर चकित रह गई थोड़ी देर बाद वह लड़की भी अपनी मा के साथ वहाँ पानी भरने जा पहुँची जिसे अपने चंगुल में फसाने के लिए बाग वहाँ आया था वह भी योग बने बाग को देख कर ठगी सी रह गई और उसके सुन्दर रूप की योर आकरसित हो गई उसने फोरण अपनी मा से कहा कि वह उसकी साधी उस ब्राहमन युवक से कर दे उसकी मा को भी उस युवक का व्यक्तित्व बहुत अच्छा लगा था उसने घर जाकर अपने पती से कहा कि उनकी बेटी के लिए योग गिवर मिल गया है जब लड़की के पिता ने नदी के टट पर जाकर उस युवक को देखा तो वह भी प्रभावित हुए बिना नहीं रह सका फिर उसने उसी वक्त को अपने घर भोजन करने के लिए आमंत्रित किया बाग को तो इसी अउसर की प्रतिक्छा थी उसने तुरंत लड़की के पिता का आमंत्रन सुईकार कर लिया जब वह युवक उस लड़की के घर पहुचा तो उसका खूब स्वागत सतकार किया गया बातों ही बातों में लड़की के पिता ने उस युवक से उसके वन्स और गाउं आधी के बारे में पूछा तो उसने चालाकी से जवाब दिया कि वह जंगल के पार ही एक गाउं का रहने वाला है और ब्राहमन वन्स में उत्पन्य हुआ है लड़की के रिष्टेदारों ने भी उस युवक से कई प्रशने किये लेकिन युवक ने सारे प्रशनों का बढ़ा ही संतोस जनक उत्तर दे दिया किसी को भी उस पर तनिक भी संदे नहीं हुआ फिर उस युवक की उस लड़की के साथ साधी तै कर दी गई निश्चित तिती पर दोनों का धूम धाम से विवा हो गया विवा के बाद भी लगबग एक महीने तक ब्राह्मन वेश धारी बाग अपनी ससुराल में रहा हुए बहुत दिन हो गए है मुझे अब वापिस जाना चाहिए क्योंकि घर पर मेरे माता पिता भी मेरा इंतिजार कर रहे होंगे इसलिए आप मुझे अपनी पतनी को साथ लेकर जाने की अनुमति दीजिए ताकि मेरे माता पिता भी अपनी बहु को आशिरवाद दे सके बूढे ब्राह्मन को भरे हिर्दे से युवक को अपनी बेटी को साथ ले जाने की अनुमति देनी ही पड़ी अपनी बेटी के बिदा होने की घड़ी आने पर उसकी मा भी बहुत अधिक दुखी थी पूरी रात वह अपनी बेटी और दमात की यात्रा के लिए रोटियां और मिठाईयां बनाने में जुटी रही लड़की के रिष्टेदारों ने दमात से निवेदन किया कि यात्रा के दोरान जब भी उनकी बेटी ठक जाए वह उसे आराम करने और भूख लगने पर भोजन करने की इजाज़त दे दे दमात ने उनकी यह बात मान ली फिर युवग बने बाग और उसकी पतनी अपनी यात्रा पर चल पड़ी कुछ दूर जाने के बाद लड़की ने एक तलाब देखा तो उसने अपने पती से उस तलाब में सनान करने और कुछ देर वहां अराम करने की आग्या मांगे लेकिन युवग ने उसे डाटते हुए जवाब दिया चुप रहो नहीं तो मैं तुम्हें अपना वास्तविक रूप दिखा दूँगा उसकी बात सुनकर लड़की डर गई और चुप चाप उसके साथ चलने लगी कुछ दूर जाने के बाद उसने एक और तलाब देखा तो उसने फिर अपने पती के सामने अपनी पहली वाली बात दोहराई लेकिन उसके पती ने एक बार फिर से मना कर दिया अब तक लड़की को तेज भूक भी लग गई थी इसलिए उससे रहा नहीं कया और वह जुंजला कर बोल पड़ी दिखाओ अपना वास्तरवी रूप मैं भी तो देखूं कि तुम्हारा वास्तरवी रूप क्या है उसके यह कहते ही उसका पती बाग के रूप में बदल गया अपने पती की जगा बाग को खड़े देखकर लड़की की सिट्टी पिट्टी गुम हो गई तबी वह बाग उससे मनुष्य की आवाज में बोला अब तुम यह बात अच्छी तरह समझ लो कि मैं वास्तों में कोई ब्राहमन युवक नहीं हूँ बलकि एक बाग हूँ और मुझ में तुरंत कोई भी रूप ले लेने की शमता है अब जल्द ही हम घर पहुँच जाएंगे वहाँ तुम्हें मेरे घर के सामने आधा दर्जन नांदे रखी दिखाई देंगी उन नांदों को रोज भोजन से भरना अब तुम्हारा काम होगा बाग की बात सुनकर लड़की बुरी तरह रोने लगी लेकिन उसके पास बाग के साथ जाने के अलावा कोई और रास्ता नहीं था कुछ देर में वह बाग के घर पहुँच गई बाग अपनी पतनी को घर में छोड़ कर भोजन की वेवस्था करने चला गया थोड़ी देर बाद हुआ वह कुछ कद्दू और मांस लेकर वापस लोटा और अपनी पतनी से स्वादिष्ट भोजन बनाने को कहा ब्राहमण की बेटी ने बढ़िया खाना बना कर बाग को खिलाया खाना खाकर बाग अपनी पतनी से बोला आज तुमने अच्छा खाना पकाया है कल फिर मुझे ऐसा ही खाना मिलना चाहिए यह कहकर बाग सो गया उसकी पतनी काफी देर तक उसके पास बैठी सिसकती रही सिसकते सिसकते उसे भी नीद आ गई अगली सुबा बाग के जाने के बाद उसकी पतनी ने फिर भोजन तयार किया और साली नांदों को भोजन से भर दिया अब रोजाना उसका यही काम था इसी तरह समय गुजरता रहा कुछ समय बाद उसने एक पुत्र को जनम दिया जो अपने पिता के समान एक बाग ही था बाग के साथ रहते हुए वह बहुत घुटन महसूस करती थी और किसी भी तरह वहां से भाग निकलना चाहती थी एक दिन जब वह अकेले बैठी रो रही थी तभी एक कववा उसके घर के बाहर आकर बैठ गया लड़की को रोते हुए देखकर वह भी रोने लगा तभ लड़की कववे से बोली क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो क्यो नहीं कववे ने तुरंत कहा फिर वह लड़की एक बड़ी सी पत्ती ले आई और उसी पत्ती पर उसने अपने भाईयों को एक पत्र लिख डाला, जिसमें उसने अपनी सारी आप बीती उन्हें सुना कर उनसे जंगल में आकर उसे बाग के चंगुल से छुटकारा दिलाने का आगरह किया था, वह पत्र उसने कववे के गले में बांध दिया और उससे वह पत्र अपने भाईयों के पास पहुचा देने का निवेदन किया, वह दयालू कववा तुरंत पत्र लेकर उसके भाईयों के गाउं की ओर चल पड़ा, वहां वह उनके घर में जाकर उसके भाईयों के सामने जा बैठा, भाईयों ने कववे की गले में बंदी पत्ती खोली और पढ़ने लगे वह पत्र पढ़ते ही वह आश्चर से कापने लगे उन्हें विश्वास नहीं हो रहा था कि उनका जीजा वास्तों में एक बाग था तीनों भाई तुरंत अपनी बहन को वापस लाने के लिए जंगल की ओर चल पढ़े वे अभी थोड़ी ही दूर गए थे कि उन्हें एक गधा दिखाई पढ़ा सबसे छोटे भाई ने वह गधा भी साथ ले जाना चाहा बड़े भाईयों ने पहले तो मना किया लेकिन बाद में वे भी गधे को साथ ले जाने के लिए तैयार हो गई फिर वह आगे चल पढ़े चलते चलते दोपहर हो गई और तीनों भाईयों को तेज भूंख लगने लगी तब वह एक तलाब के किनारे जा बैठे किन्तु भोजन की पोटली खोलने पर देखा कि वह उस पोटली में एक छेद हो गया था और सारा भोजन उस छेद से गिर गया था अब भूग के कारण उन्होंने उस तलाब का पानी पी कर ही अपना पेट भर लिया फिर वह कुछ आगे चले तो उन्हें लोहे का एक बड़ा टब दिखाई दिया जो पास के ही एक गाउं के धोबी का था वे उस टब को भी साथ ले चली कुछ और आगे जाने पर उन्हें एक चीटी मिली उन्होंने उस चीटी को भी अपने साथ ले लिया बाग के घर पहुंच कर उन्होंने उससे लड़ने के लिए एक पेड़ भी उखाड लिया चलते चलते वह अपने बाग जीजा के घर पर जा पहुंचे उस समय बाग घर से बाहर गया हुआ था और शिर्फ उनकी बहन और उसका बच्चा घर में थे उनकी बहन अपने भाईयों को देख कर बहुत खुश हुई और बोली प्यारे भाईयो मुझे बहुत खुशी है कि मेरा पत्र पाते ही तुम लोग मुझे उस तुष्ट बाग के चंगुल से छुडाने के लिए आ गए लेकिन यह बाग बहुत खतरनाक है तुम जरा सावधान रहना अब वह किसी भी समय घर लोट सकता है फिर वे एक साथ बैट कर दुश्ट बाग से निपटने की योजना बनाने लगे फिर योजना के अनुसार तीनों भाई गधे चीटी टब सभी को लेकर अटारी पर चले गए उनको अटारी पर चड़े दो मिनट भी नहीं हुए थे कि बाग वहाँ आ पहुँचा चतुर बाग ने वहाँ आते ही मनुश की गंद पहचान ली और अपनी पतनी से बोला क्यूं क्या कोई घर पर आया था मेरे भाई आपसे मिलने के लिए यहां आये हैं वह अभी अटारी पर आराम कर रहे हैं उसकी पतनी बोली क्या बात है बाग जोर से उन भाईयों से बोला बोलो क्या कहना चाहते हो तब सबसे छोटे भाई ने जो उन में से सबसे चतुर था चीटी को गदे के कान में डाल दिया चीटी ने गदे के कान में गुश कर जैसे ही उसे जोर से काटा गदा करकस आवाज में रेंकने लगा कैसी आवाजे तुमारे भाई की बाग सक पका कर अपनी पत्नी से बोला वो आपका अभिवादन कर रहा है आखिर आप उसके जीजा जो है पत्नी ने तुरंत जवाब दिया मुझे अपने पैर दिखाओ बाग ने कहा बाग के यह कहते ही बड़े भाई ने अपने पास रखा पेड अटारी से आगे कर दिया बाप रे इतना बड़ा पैर बाग के होस उड़ गए इतना बड़ा पैर उसने कभी नहीं देखा था फिर भी वो हिम्मत करके बोला मुझे अपना पेड दिखाओ उसके यह कहने पर भाईयों ने लोहे का टब आगे कर दिया अब तो बाग घबराहट के कारण सिर पर पैर रख कर वहां से भाग खड़ा हुआ घबराहट के कारण वह बुरी तरह काप रहा था फिर उसकी पतनी ने बाग के बच्चे को भी मार डाला और अपने भाईयों के साथ अपने घर लोट आई तो फ्रेंड्स यह कहानी यहीं पर खत्म होती है आपको कैसी लगी कॉमेंट करके चरूर बताईएगा धन्यवाद